prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. फिल्मी स्टाइल में ज्वेलरी की दुकान में एक करोड़ सैंतीस लाख रुपए की चोरी करने वाले दो लुटेरों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। ठाणे के वर्तक नगर परिसर में वारी माता ज्वेलर्स की दुकान है। इस दुकान के बगल में ही अब्दुल मजीद शेख नाम के एक व्यक्ति ने अब्दुल फ्रूट्स जूस की दुकान खोली थी। ज्वेलर्स की दुकान की रेकी तभी से इसने शुरू कर दी थी। इसके दुकान खोलने और बंद करने का कोई समय नहीं था। आखिरकार 17 जनवरी को फिल्मी स्टाइल में अब्दुल मजीद और उसके अन्य साथियों के साथ मिलकर फ्रूट की दुकान के अंदर से दीवार में ड्रिल मशीन की मदद से दीवार को तोड़ दिया और उसी रास्ते से ज्वेलरी की दुकान में गहनों की चोरी की और फरार हो गया। इस संदर्भ में ज्वेलर्स मालिक ने वर्तक नगर पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई थी। इस बीच नवी मुंबई पुलिस ने दो चोरों को गिरफ्तार किया, जिनके नाम अब्दुल मजीद शेख है और शोएब अकबर है। ये दोनों झारखंड के रहने वाले हैं। पुलिस के मुताबिक दोनों ने ठाणे के वर्तक नगर वारी माता ज्वेलर्स की दुकान में लूट की घटना को कबूल किया है। पुलिस ने इनके पास से मिले ज्वेलर्स और मोबाइल फ़ोन जब्त कर लिए हैं। साथ ही पुलिस इनके अन्य साथियों की और तलाश में जुट गई है। पकड़े गए दोनों आरोपियों को सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.